So hello friends, MK sir inspiration के इस बेहतर वीडियो में एक बार पुनः से आप सभी का स्वागत है। तो दोस्तों, आपने भले ही क्यों ना अच्छे से तैयारी की हो, लेकिन आपने अगर कुछ चीज़ों का ध्यान नहीं रखा तो यकीनन मेरे दोस्त आप 30 नंबर का सपना छोड़ दीजिए। क्योंकि बहुत सारे स्टूडेंट कमेंट कर रहे हैं कि सर हमें डर लग रहा है। तो आज आपको एक हम हैकिंग ट्रिक बताने वाले हैं जिससे आप एग्जामिनर को हैक कर लेंगे। यस मेरे भाई, आप एग्जामिनर को ही हैक कर लेंगे। और आपको अगर 30 में 30 नंबर लेना है then इस वीडियो को एंड तक देख लीजिए, क्योंकि कुछ ऐसी बातें हैं जो आपको रिमेंबर करना है। सबसे पहला, जो सबसे पहला काम आपको करना है दोस्तों, आपका रहन सहन भले ही कुछ क्यों ना हो, आप किसी भी तरीके से आप रह रहे हैं, लेकिन आपको प्रैक्टिकल के दिन थोड़ा मेंटेनेंस में जाना है, एकदम हीरो बन करके जाना है, बाल छोटे करा लेना है और कपड़े वगैरह ढंग से पहन कर जाना है। अब ऐसे नहीं है कि हाथ में इधर जंजीर लपेटे हैं, उसके बाद यहाँ से तीन चार बटन खोल करके छाती दिखा रहे हैं, डोले सोले दिखा रहे हैं, तो इससे एग्जामिनर देख करके ही आपको तुरंत ही भाई उसके दिमाग में आएगा कि बस पाँच से दस नंबर में इसको समेट देना है। लेकिन आपकी तैयारी नहीं भी है, अगर आप इस तरह से जाएंगे तो उसका इंप्रेशन, क्योंकि दोस्तों आपका फर्स्ट इंप्रेशन बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। फर्स्ट इंप्रेशन ही टीचर को पूरी तरह से इम्प्रेस्ड कर देता है कि हाँ लड़का किस तरह से है। तो आपको ऐसा नहीं के जी एफ स्टाइल में नहीं जाना यूँ यूँ दाढ़ी बना करके कि पुष्पा पुष्पा राज मैं झुकेगा नहीं साला, तो पुष्पा की स्टाइल भी नहीं करना है। भले ही आप किस तरह से रह रहे हो, लेकिन आप बाद में अपना फैशन कर लीजिए, लेकिन आपको प्रैक्टिकल में तो इसी तरह से जाना है, ठीक ना। क्योंकि आपके मम्मी पापा भी देख करके बोले वाह कि ऐसी कौन सी कृपा हो गई ईश्वर की, मेरा बच्चा एकदम सुधर गया, एकदम लाल गोपाल एकदम बन गया है। तो आपको ये ध्यान रखना है, ठीक। दूसरी चीज़, आपको कभी भी ओवर कॉन्फिडेंस नहीं होना है, ओवर कॉन्फिडेंट नहीं होना है दोस्तों, क्योंकि कभी कभार क्या जो बढ़िया टीचर होते हैं, बढ़िया टीचर वो आपसे तुरंत ही सवाल करेंगे, क्योंकि हम उस सिचुएशन से गुजर चुके हैं। वो आपसे पूछेंगे कि आप क्या पढ़े हैं, आपको क्या बताना है। तो कुछ स्टूडेंट वहीं पर बोल देते हैं कि मुझे तो सब कुछ पता है। नो, ओवर कॉन्फिडेंट नहीं होना है। और कुछ स्टूडेंट क्या करते हैं, वहीं बोलते हैं कि सर वैसे तो मेरा ये सब्जेक्ट इस टॉपिक में अच्छा तैयार है, लेकिन मैंने बेसिकली ये जो चार्ट में बनाया है इसको अच्छे से तैयार किया है। तो वो जान जाता है, क्योंकि बच्चा क्या है पहले से ही एकदम से सुधरा हुआ है। अगर ओवर कॉन्फिडेंट होंगे तो टीचर भी ओवर कॉन्फिडेंट होते हैं, भाई वो पढ़े लिखे हैं, उनको अच्छा नॉलेज है, वो किसी ना क्वेश्चन, किसी ना किसी क्वेश्चन में तो आपको लपेट कर छोड़ देंगे। इसलिए ओवर कॉन्फिडेंट कभी नहीं होना है, ठीक है ना। और आपको क्या करना है, हल्का सा मुस्कुरा करके उनके प्रश्नों का जवाब देना है। वो जो पूछें वही क्वेश्चन, उसी का केवल आंसर देना है, ठीक है ना। अगर पूछ रहे हैं ह्यूमन आई आपने बनाया है तो पूछ रहे हैं कि मानव नेत्र का कौन सा हिस्सा दान करते हैं तो आपको बताना है सर जी कॉर्निया को दान किया जाता है। आपको पूरा रामायण नहीं बताना है, जो पूछे केवल उसी का क्या करना है, आंसर देना है, ठीक है ना। अगर आपने यकीनन मेरे दोस्त अगर इन चीज़ों को फॉलो कर लिया तो आपके भाई 30 में 30 नंबर कोई नहीं काट सकता। तो इस बात का ध्यान रखना और कमेंट में बताना कि आप सभी ने किन किन बच्चों का प्रैक्टिकल हो गया। और हमने बताया ना कि फिजिक्स में भी बता दिया, केमिस्ट्री में भी, बायोलॉजी में भी। उसके अलावा और जिन बच्चों ने जिस चीज़ का फिगर बनाया हो बता दें, हम उस पर भी वीडियो बना देंगे, ठीक है ना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।